हेलो फ्रेंड्स, आज का वीडियो में बात करेंगे हम Types of transformer losses के बारे में। ठीक है, आप किसी भी मशीन के बारे में बात करिए, चाहे वो जनरेटर हो सकता है, मोटर हो सकता है या Transformer हो सकता है, वहाँ पर आप एक चीज़ सुनने को आपको मिला होगा losses. एक्चुअली वो losses होता क्या होता है फ्रेंड, जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये एक Transformer का है, ये प्राइमरी है सेकेंडरी है। ये प्राइमरी मतलब ये हमारा इनपुट हो गया और ये आउटपुट हो गया। ठीक है, तो होता क्या है फ्रेंड, हमारा जो इनपुट और आउटपुट दोनों रहता है, हमारा एक्चुअली होना क्या चाहिए, हमारा actually input equal to output होना चाहिए। ठीक है, लेकिन जो इनपुट इक्वल टू आउटपुट नहीं होता है, एक्चुअली यहाँ पर क्या होता है, input equal to output plus losses होता है। ठीक है, तो ये जो losses होता है मतलब क्या होता है, जो इनपुट हम देते हैं वो आउटपुट नहीं मिलता है, उसमें क्या होता है ना, कुछ मिसिंग रहता है, जो मिसिंग रहता है और जो कम रहता है, वो जो आउटपुट से कम रहता है उसको हम losses बोलते हैं। ठीक है, मेनली हमारा जो भी मोटर हो या जनरेटर हो, इसमें हमारा दो टाइप का losses रहता है, एक रहता है electrical losses and second one रहता है मैकेनिकल losses. क्यों रहता है? क्योंकि यहाँ पर मूविंग पार्ट रहता है, वो मैकेनिकली काम करता है, इसलिए वहाँ पर मैकेनिकल losses भी रहता है। ठीक है, लेकिन जब हम Transformer के बात में करें तो Transformer में क्या होता है फ्रेंड, कोई मूविंग पार्ट नहीं रहता है, इसलिए हमारे Transformer में सिर्फ इलेक्ट्रिकल losses रहता है, मैकेनिकल losses नहीं रहता है। तो जो losses के बारे में बात करते हैं तो हमारा इलेक्ट्रिकल losses होता है वो मेनली दो टाइप का रहता है, एक होता है कांस्टेंट losses और सेकंड वन होता है वेरिएबल losses. ये जो हमारा कोर losses और जो हमारा कांस्टेंट losses होता है वो एक्चुअली हम उसको कोर losses, आयरन losses और कांस्टेंट losses तीनों में टाइप से हम उसको बुला सकते हैं। क्योंकि ये जो losses होता है ये हमारा जो Transformer कोर में होता है तो इसको हम कोर losses भी बोलते हैं, और जो Transformer कोर होता है वो मेनली आयरन से मेड होता है तो इसको हम आयरन losses भी बोल सकते हैं। ठीक है, ये कांस्टेंट रहता है। और दूसरा होता है कॉपर losses. कॉपर losses क्या होता है, उसको हम आई स्क्वायर आर भी बोल रहे हैं। सो फ्रेंड, हमारा जो कोर losses होता है वो एक्चुअली हमारा दो होता है, दो टाइप का, एक होता है eddy current losses and second one होता है हमारा hysteresis losses. ठीक है, तो अभी का वीडियो में हम बात करेंगे पहले हम eddy current losses के बारे में। Eddy current losses के बारे में जानने से पहले हमको Transformer कैसे काम करता है
बात करते हैं। बारे में जानना जरूरी है।
तो फ्रेंड एक्चुअली जो हमारा Transformer होता है वो Faraday's लॉस ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का म्यूचुअल इंडक्शन प्रोसेस में काम करता है। क्योंकि इसका जो दिख रहा है एक Transformer कोर है, यहाँ पर यह क्या है, ये प्राइमरी है और ये सेकेंडरी वाइंडिंग है। ठीक है, इन दोनों का बीच में कोई भी कनेक्शन नहीं है, ये एक्चुअली म्यूचुअल इंडक्शन में काम करता है। यहाँ पर जो मैग्नेटिक फ्लक्स क्रिएट होता है, कैसे क्रिएट होता है, किसी भी कंडक्टर का अंदर अगर हम इलेक्ट्रिक सप्लाई फ्लो करेंगे तो वहाँ का अगर ये कंडक्टर है इसका अंदर हम इलेक्ट्रिक सप्लाई फ्लो करेंगे तो इसके आसपास मैग्नेटिक फ्लक्स क्रिएट होगा। ठीक है, ये जो मैग्नेटिक फ्लक्स होता है अगर ये दूसरा कंडक्टर को कट करेगा, ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा, ये जो कट करेगा तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर ईएमएफ क्रिएट होगा।
ये जो मैग्नेटिक फ्लक्स होता है ये एक बार सेम डायरेक्शन में और दूसरी बार अपोजिट डायरेक्शन, क्योंकि ये एसी है, एसी में साइनोसॉइडल वेव में काम करता है, एक बार पॉजिटिव एक बार नेगेटिव वेव में काम करता है। अगर मैं एक सिंगल कंडक्टर के बारे में बात करूँ, एज पर दिस, ये क्या होगा, जो मैग्नेटिक फ्लक्स का डायरेक्शन होगा एक बार पॉजिटिव में क्या होगा, इस डायरेक्शन में फ्लो करेगा और नेगेटिव में ऑपोजिट डायरेक्शन में फ्लो करेगा। तो ये जो दोनों डायरेक्शन में फ्लो करेगा, ये क्या होगा, यहाँ पर जो कंडक्टर में होगा इसका जो कंडक्टर का मैग्नेटिक फ्लक्स को जो कट कर रहा है उसका रेट वो चेंज हो जाता है कंटिन्यूसली। तो ये जो रेट ऑफ चेंज होता है इसी वजह से ये जो कंडक्टर का अंदर कुछ ई एम एफ प्रोड्यूस होगा, इसको बोलते हैं हमारा इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। इसी जो प्रोसीजर में हमारा जो प्राइमरी वाइंडिंग में जो सप्लाई आता है और वहाँ पर जो मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होता है और उस मैग्नेटिक फ्लक्स को ये जो हमारा सेकेंडरी वाइंडिंग का जो कंडक्टर कट होकर यहाँ पर हमारा सप्लाई मिलता है, जो कि हमारा लोड के लिए हम यूज करते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है, हम जब बात करते हैं प्राइमरी और सेकेंडरी, हम दो चीज़ को बात करें, जो प्राइमरी में एक कंडक्टर है और सेकेंडरी वाइंडिंग में एक कंडक्टर है, लेकिन जो कोर बना हुआ है ये भी एक मेटल है और मेटल मतलब ये कंडक्टर है, ये स्टील वाला कंडक्टर है, ये भी कंडक्टर है। जैसे कि जब यह मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट हो गया, यहाँ पर कुछ सप्लाई मतलब ई एम एफ और कुछ करंट फ्लो कर रहा है, उसी हिसाब से ये जो हमारे कोर रहता है वो कोर के अंदर भी मैग्नेटिक फ्लक्स की वजह से कुछ करंट फ्लो करता है। जो ये करंट फ्लो करता है कंटिन्यूसली इसके अंदर घूमते रहता है, ठीक है। इस जो करंट है इसका अंदर जो फ्लो करता है इसको बोलते हैं हम Eddy current, ठीक है। जो ये Eddy current होता है वो एक्चुअली स्मॉल अमाउंट का होता है। क्यों स्मॉल अमाउंट का होता है? क्योंकि यहाँ पर आपने अगर कोई Transformer को तोड़ा होगा तो देखा होगा वो जो Transformer होता है वो Transformer में बहुत पतला पतला स्ट्रिप के हिसाब से उसका कोर को बनाया गया है, क्योंकि जो Eddy current losses हुए उस लॉसेस को reduce करने के लिए, लॉसेस को reduce करने से पहले हमको ये जानना पड़ेगा लॉसेस क्या होता है। जो यहाँ पर जो Eddy current प्रोड्यूस होता है उसके वजह से जो हमारा आउटपुट में जो लॉसेस होता है उसको हम बोलते हैं Eddy current losses, ठीक है। एक्चुअली हमारा ये जो Eddy current losses होता है इसको हम परमानेंटली हटा नहीं सकते, लेकिन ये कुछ हद तक इसको हम reduce कर सकते हैं। इस Eddy current losses को हम reduce करने के लिए हम लोग यूज करते हैं लैमिनेशन सिलिकॉन स्टील, जो हमारा लैमिनेशन सिलिकॉन स्टील को हम यूज करते हैं। देखा होगा आपने तोड़ के वहाँ पर जो स्टील का लगा हुआ है वहाँ पर एक पतला सा सिलिकॉन का मतलब एक लेयर दिया गया है कि इंसुलेटर मटेरियल, जो कि हमारा जैसे कि हम सबको पता है कि जो इंडिया में जो फ्रीक्वेंसी यूज किया जाता है वो एक्चुअली फिफ्टी हर्ट्ज होता है। ये फिफ्टी हर्ट्ज के हिसाब से हमारा जो सिलिकॉन में जो इंसुलेटर दिया गया है वो मेनली हमारा point thirty five M M का दिया गया है, ठीक है, जिसके वजह से जो हमारा Eddy current losses होता है उसको कुछ हद तक हम reduce कर सकते हैं, ठीक है, परमानेंटली हटा नहीं सकते, reduce कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे Hysteresis losses के बारे में। तो फ्रेंड मैं पहले से बताता हूँ कि ये जो वीडियो है बहुत लंबा हो चुका है, वीडियो को और लंबा नहीं करेंगे, इसलिए Hysteresis losses का बारे में जो वीडियो मैं बनाया है उसको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, आप वहाँ से देख लीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you.